ये क्वेश्चन तो आपने पढ़ ही लिया होगा। तो सबसे पहले इसका एक रफ डायग्राम बना लिया जाए, जो स्टेटमेंट है उसके बेस के ऊपर एक रफ डायग्राम बना लिया जाए। और हमें दिया है कि पहले चार नंबर्स का एवरेज 44 है, लेकिन वो नंबर नहीं दिए, तो इसलिए आप कुछ भी ले सकते हैं, तो हम सभी को 44 ले लेते हैं। और इसी तरह जो आखिरी पाँच हैं उनका एवरेज 40 दिया है, नंबर नहीं दिए, तो आप उनको सभी को 40 मान लीजिए। मान तो कुछ भी सकते हैं, आंसर तो चेंज नहीं होने वाला। बस ये होने वो चाहिए जिनकी एवरेज 40 हो और वो होने चाहिए जिनकी एवरेज 44 हो। उसके बाद बारी आती है पाँचवां, छठवां और सातवां नंबर की। आप छठवें नंबर को x मान लीजिए, तो पाँचवां होगा x प्लस सिक्स और सातवां होगा x प्लस फाइव। ये डायग्राम में आप उसे देख ही रहे हैं। और अब हमारे को क्या है, बारह के बारह नंबर्स की एवरेज 42 दिया है, तो आप एक इक्वेशन बना लीजिए। ये इक्वेशन जब सॉल्व हो जाती है x के लिए, जल्दी से सॉल्व कर लीजिए, x 39 आ जाएगा। और इसका मतलब क्या हुआ कि पांचवा नंबर 39 प्लस सिक्स फोर्टी फाइव और इसी तरह से जो सातवां नंबर है वो 39 प्लस फाइव फोर्टी फोर हो गया। हमें 44 और 45 की एवरेज बतानी है, जो 44.5 है और वही इसका आंसर है। तो ये है इसका आंसर।